वेलकम डो रियोट्यूब चानल बैंग एंजिनियर तो दोस्तों आज हम देखने वाले स्टेर्स ओके तो दोस्तों आपको बीसियम में स्टेर्स के ओपर एक या दो कशन तो जरूर पुछे जाते हैं इसे सी में हो गया या फिर आपको भी अधर एक्जाम दे रहे हो स्टेट एक्जाम दे रहे हो दोस्तों आपको इस टॉपिक यो पर एक से दो कशन देखने मिल सकता है तो हम इसे डेटेल देख लेंगे तो दोस्तों what is stairs a stair is a system of steps by which a people and objects में पास from one level of building to another okay a stair is to be designed to span large vertical distance by dividing it into smaller vertical distances called steps okay then the location of the stairs तो मिसे कहा दे सकते दोस्तों की आपको easy access to occupants मिल जाए okay it should be located as to provide easy access to occupants of the building it should be so located that it is well lighted and ventilated directly from the exterior it should be located as to have approaches convenient and spacious it public building it should be located near the main entrance and in residential building it should be placed centrally okay तो दोस्तों आपको easy access कही से मिल सकता है वही उस जगह पे आपको देना stairs को साथी साथ वह well lighted होना चाहिए और ventilated होना चाहिए देन आपको उसे easily conveniently approach करते आना चाहिए और साथी साथ दोस्तों अगर आप residential building में provide कर रहे हो ठीक है तो आपने से centrally देना है और अगर आप commercial building में provide करने वाले public building में provide करने वाले हो तो आपको उसे में एंटरंस के पास देना होता है ठीक है तो यह कुछ locations के देन नेक्स्ट है technical terms तो दोस्तों एक्साम में आपको technical terms पुछते हैं तो हम देख लेंगे the definitions of technical terms used in the connection with the stairs are as follows तो first term is baluster what is baluster it is the vertical member of a wood or a metal supporting the hand rail okay तो दोस्तों आपको figure दिख रहे हैं okay हम सुमिन कर लेंगे तो आप देख सकते हो it is the vertical member ठीक है which connects the wooden member vertical member which supports the wood and hand rail okay तो आपने trade और hand rail के साथ में जिसे connect किया है वह था आपका baluster the next is hand rail the inclined rail over the string is gone hand rail okay तो आपने inclined member provide किया है जो inclined rail provide किया है अपने ओवर the string तो उसे आप कहते हो hand rail okay the next दोस्तों naval post okay this is the vertical member which is placed at the ends of flight to connect the hand rail okay तो दोस्ते एक बदोस्ते जूम इन कर लेंगे हम देख रहा है आपको दोस्तों यह है आपका नेवल पोस्त यह स्टार्टिंग और एंड में दिया जाता है और एक अनेट करता है है हैंड रेल्स को ओके नेक्स देख लेंगे हम वेस्ट दे थिकनिष स्ट्रॉक्चरल स्लाब इन दिचेस ऑं और जारसा काल वेस्ट ओके तो आपका जो ठिकनिष हूंगा शलेप का ठीडाटि वेश्ट तो यह जो ठीकनिष philanthrop का यह है आपका इस इस कॉल्ड वेस्ट तो ने देख लिया बाल इस्टर समझगे आपको हैंड्रेल नेवल पोस्ट सफिट एंड वेस्ट अब नेक्स्ट हम देखेंगे नुजिंग ओकी नुजिंग क्या होता है दोस्तों इस दो पूचिंग पार्ट आप दे ट्रेड बियॉंड फेस आपका ठीक है जो आपका ट्रेड है इस इवर ट्रेड तो ट्रेड का जो एक्स्ट्रा इनलाज पोर्ट्शन होता है वह था आपका नुजिंग और किसले प्रवाइड करते हैं तो यू आर्किटेक्ट्ट्ट्रल अपेरंस ओके दे नेक्स्ट इस स्कॉटिया वर्यस्कॉटिया इप टोवाइड अंदर देनोजिंग तो इंप्रोव दि एलेवेशन ओब देन ऐस्ते थे डिए तो इस पर्मिटिश्ट अंड ऐसेंट जो कि यह और राइजर लोगा की आपका जोट्रेड एंड राइजर का जो टोटल combination होंगा this is your this is your step okay the next आपका trade trade क्या होता है दोस्तो it is the upper horizontal portion of step upon which the fit is placed while ascending or descending ठीक है तो दोस्तो क्या होता है आपका कि this is your horizontal member of a step on which you put your foot okay तो आपने समच लिया कि जो अपका horizontal member होंगा जिस पर आप अपने पैर रखते हो उसे कहते हैं आप trade और राइजर क्या होता है दोस्तो राइज इस दो वर्टिकल इस्टन्स बेट्विन टू सक्सेशिव ट्रेड फेसे ओके दोस्तो आपके जो दो सक्सेशिव ट्रेड होंगे ऊके उसे हम कहेंगे राइज फॉर एक्जेंपल इस यहां से तो यहां तक इसकी बीच का जो डिस्टन्स है डिस इवर राइज ओके डिस इवर राइज देन नेक्स जोस्ता आपका गोइंग ठीक है तो गोइंग क्या होता है इस the horizontal distance between the two successive riser faces okay तो दोस्तों आपका जो टू successive risers होंगा ठीक है फॉर एक राइसर है और यह राइसर है ठीक है तो इनके बीच का जो difference होंगा उसे हम कहेंगे going उसे हम कहेंगे going ठीक है तो आपने rise and going देख लिया trade समझ गया आपको and step समझ गया the next step अपना flight okay a series of steps without any platform break or landing in their direction ठीक है तो flight क्या होता है दोस्तों की a series of steps तो जिस पर आपके series of steps like करती है on any platform और यहाँ पर बिल्कुल भी break नहीं होंगा किसी पितरा का landing नहीं होंगा उस continuous structure को आप कहते हो flight for example जो आपको यह member दिख रहा है पूरा यह है अपका flight अब दोस्तों आपका minimum number of steps एक flight में होते है थ्री और maximum number of flight maximum number of steps होते है 12 ओके यह आप याद रखिएगा उसके बाद में landing क्या होता है दोस्तों की landing it is the level platform at the top और bottom of the flight between the floors ओके तो मैं zoom कर लेता हूँ तो दोस्तों आपने जो level platform दिया है at the top and the bottom of the flight ठीक है जैसे आपकी flight start होती है ठीक है जैसे आपकी flight start होती है और जैसे आपकी flight end होती है तो आपने जो provide किया है वह था आपका landing वह था आपका दोस्तों landing ठीक है then run run is the total length of the stairs in the horizontal plane including the landing ठीक है तो दोस्तों flight में होता है शिरीज of steps लेकिन अगर आपको रन पूछ लिया तो रन में क्या होंगा दोस्तों आपका series of steps plus landings इन दोनों का भी calculation होंगा ठीक है तो the total length of the stairs in the horizontal plane including landing यह होता है आपका दोस्तों run okay this is your run तो अपनी flight landing and run समझ लिया नेक्स्ट है हमारा headroom अब headroom क्या होता है दोस्तों कि it is the minimum clear vertical distance between the trade and sealing ठीक है तो दोस्तों यह क्या होता है कि the minimum vertical distance between technology and sealing तो दोस्तों आप जब ड्रेट पर खड़े हो यह स्टेफ है ठीक है तो आपके सिर के उपर ठीक है आप started अपर गते हो ये göra होटा है अपका टोटल हेडरोम यह युद्प आपका हेडरोम हाट फिंप को डिच आ जो कि आप की ऐखिया दौस्तु में करता है वीडिशिंत सब्सक्राइए by 괜찮 अ की तो कि आपकी। स्लोप बूर कोपने पिच की आपका होता है 25 दीगरी to 40 डिग्य। ठीके तैसे 2 Il醉 40 degree then riser riser is the vertical proportion of the state providing a support to the trade okay the job ka vertical proportion of time okay this is your vertical proportion to you hold I up a riser okay you know that do stopka riser ticket the next day the line of losing it is an imaginary line touching of each trade and is parallel to the slope of the stair ticket to do so yeah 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 it is a imaginary line touching of each trade and is parallel to the slope of the stair to parallel on the slope of the stair or pitch of the stair which is 25 to 40 degree the next day is the winders of winders a bit commonly asked question is the system of the car so what the winder these are the tapering steps which are provided for changing the direction of stair okay these are the tapering steps which are provided for changing the direction of the stairs these are the stopping wooden member which supports the stays in the stair तो हमें यहां देखने मिल जाएंगा झिए टुणत मेंबेर होता है जिस को हमने अपने स्वूप क किला है यव करता डेर तो टू टाइप्स ऑप स्ट्रिंग वनीज अपर ओर ओपन स्ट्रिंग अना दर बिद लूज और होस कुछ जगा पर दोस्तों को कटिंग देखने मिलती एए और कुछ जगा पर आपको ख्लोज मिलता है एक तो अपने जो स्टेप्स प्रोवाइट की है इस तरह से ठीक ह और इसे हमने stringer प्रोवाइट किया है दोस्तों ठीक है तो क्या होता है कि कभी-कभी आपका stringer इस तरह दिया होता है यह होता है अपका close वाला और एक होता है cut वाला कैसा होता है दोस्तों यह आपकी stairs है ठीक है और जो stringer होता है हमारा ठीक है तो stringer भी इस तरह से provide किया जाता ह है ठीक है तो होप आपको समझ किया होंगा कि एक होता है close वाला और एक होता है cut वाला ठीक है तो there are two types one is a cut or open string another is a close or house string in the cut or open string the upper edge is cut away to receive the ends of step okay तो हमने देखा था कि हमने upper end cut किया है in the cut edge upper edge ठीक है उसके बाद में close and house string the ends of the step are house between the straight parallel edges of the string ठीक है तो दोस्तों हमने दोनों type देख लिये थे इस तरह से एक होती है this is your cut and this is your closed ठीक है then next हम देखने वाले है balustrade और barrister ठीक है balustrade और barrister the combined framework of handrail and baluster is known as balustrade और barrister ठीक है तो दोस्तों combine framework of handrail and baluster अब दोस्तों हमने इसके पहले बालुस्तर देख लिया था एक बार देख लेंगे फिर से कि कि तो हमने देखा था दोस्तों कि this is your balustrade and this is your handrail ओके तो यह जो हमारा structure है ठीक है this is your handrail and this is your balustrade तो इस composite structure को हम कहेंगे दोस्तों balustrade क्या कहेंगे balustrade ओके तो दोस्तों यह है आपका balustrade ओके तो balustrade और balustrade में अपने confuse नहीं होना है ओके तो हमने balustrade और barister देख लिया ठीक है next है आमारा walking line walking line the approximate line of moment of people on a stair during ascending or descending is known as walking line and is situated at a distance of about 450 mm from the center of handrail ठीक है दोस्तों आपने क्या है walking line it is the approximate line of moment of the people ठीक है जब भी कोई इंसान stairs पर walk करेंगा तो वो जिस direction में walk करने वाला है उसे हम कहते है walking line वो starting से तो end तक जिस तरह move करता है उसे हम कहते walking line और वो लाई करती है from 450 meter mm from center of the handle ठीक है center of the handle से 450 mm पर लाई करती है okay तो दोस्तों हमने सभी important terms देख लिए ओके अगर आपको कोई कह रहे है तो पूछ लेज़ेगा इसके बाद हम देखेंगे types of steps okay तो दोस्तों काफी स्टेप और balancing step splayed step and winder तो दोस्तों वाइंडर तो काफी आसाने से पूछा गया क्वेशन है लेकिन आपको बाकी सब भी पता होना चाहिए इसलिए मैंने इसे include किया है तो हम देख लेंगे सबसे पहले है दोस्तों बुल नोस step तो क्या होता है दोस्तों इसाटेफ मीं क्या होता है कि देखे कहां प्रोबीत किये हमने इन फ्र Championspowered पोस्तों ठीक है तो जहां नेवल पोस्स खतम होता है जहां नेवल पोस्त प्रोबाइट कियाए वहाही हमने इस तरह से क्वादरन्ट अप्द तर्कल में बुल्नोज प्रवाइट किया है ठीक है तो यह है दोस्तों आपका बुल्नोज स्टेप नेक्स्ट दोस्त हमरा राउंड एंडेड स्टेप एस सिमिलर ओफ बुल्नोज स्टेप एकसेब्ड और ऑपका बुल्नोज है ओर वो स्टेप होता है यह समी साता है और दोस्तों चार्फ एसके बाहर में यह चोको भाशेत होता है तो आप नेहीं हो rif जैन नेक्स्ट दोस्तों फिलर अब फिलर क्या होता it is a ordinary step of uniform and rectangular shape in the plan okay दोस्तों क्या होता है फिलर अपको दिखिए रहा है filler तो यह क्या होता है एक normal width and length के हम provide करते है for ascending or descending ठीक है तो यह मतला का फिलर ठीक है फिलर step the next चाहिए से कमोड स्टेप अकमोड स्टेप has a curve trade andcontrolled ऑपके अपर को डाइग दिख्यारी है क्या होंगा इसका स्पेशलेटी जन्हें है कि कर्व ट्रेड होता है और राइजर भी होता है छी टेट से यह the winders which do not radiate from a common center, ठीक है, तो दोस्तों dancing steps में क्या होता है, कि आपकी जो steps होती है, वो winders की तरह होती है, लेकिन difference क्या है, कि वो एक center से radiate नहीं होती है, winders में क्या होंगा दोस्तों, कि आपके जितने भी steps है, वो center से radiate होंगी, हम आगे winders भी देखने वाले, तो आप balancing step को देख लिचें, ठीक है, तो ये सभी अलग अलग जगा पर लाइ करती है, हमारा winders के होंगा दोस्तों, हमारा winders एक ही जगा पर लाइं करेंगा, उनका center एक ही जगा पर होंगा, ठीक है, जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब और मैं सब्सक्राइब जनकर हमें उन्हें देखा ताइब वाइंडर्स आर टैपरिंग स्टेप सच आज दोज विच राड़ेट फॉम पॉइंट यूजली सिचेटेट अड़ सेंटर आप देवल पोस्ट ओके तो दोस्तों यह होता है आपका वाइंडर और अब देख सकते हो कि यह सभी एक ही सेंटर पर राड़ेट हो रही है एक ही स से हिन सभी स्टेपव्स का रडियेशन और ढiğए अंगराथ आ टाइपएंगल एक हम देखने माले हों है कि तो हम देखने माले इस्न टाइप सोब भी गषान में तो हम नमीपन की सी इस्ट्यप में कि यह थिरक होती है सबसे भी तेक्स मेरा ओंग तो सबसे पहले स्टेट स् वन डिरेक्शन सिंप्लिस्ट फॉर्म ऑप स्टेयर अरेंजमेंट इट में भी कंसिस्ट ओफ वन और मॉर फ्लाइट ओके दे आर यूज वेन दे स्पेस अवेलेबल फॉर्ट इस लॉंग बट नैरो इन विर्थ ठीक है दोस्तों तो आपने इससे वन डिरेक्शन में प्रोइ जाधा जगा नहीं होती जाधा जगा नहीं है तो आप उस वक्त में इस्तेयर का स्टेयर का इस्तेमाल करोंगे ठीक है दिन दो विर्थ और the quarter turn stair, then half turn stair, then three quarter turn stair, okay. तो सबसे पले देखिए गियम quarter turn stair, okay. A stair turning through one right angle is known as quarter turn stair or L-shaped stair. If a quarter turn stair is branched into two flights at a landing, is known as bifurcated stair. This type of stair is commonly used in the public buildings near the entrance hall. The stair has a winder flight at the bottom which bifurcates into two narrower flights at the landing, okay. दोस्तों, क्या होता है इसमें कि आपका जो stair होता है, वो one right angle turn लेता है. कितना one right angle 90 degree turn लेंगा in quarter turn stair में, ठीक है. और इसे हम कहते हैं L-shaped stair, ठीक है. उसके बाद में दोस्तों, अगर आपका stair branch होता है into two flights में, जिस तरह से ये दिख रहा है आपको, तो यह से हम कहेंगी bifurcated stair, okay. और दोस्तों, इस type of stair commonly हम इस्तिमाल करते हैं for public buildings में near the entrance, okay. और दोस्तों, अपने याद रखना है कि the stair has a winder flight at the bottom, which bifurcates into two narrower flights at the landing, ठीक है. तो दोस्तों, अपने याद रखना है कि आपने winder provide करना होता है, ठीक है. जब आपका यहाँ पर में stair post जाती है, तो यहाँ से winder provide किया जाता है, जिससे आप उस step को bifurcate करते हो, और उसकी direction change करते हो, ठीक है. तो दोस्तों, then the one turn left into left और one turn into right. The staircase has either equal or unequal flight. तो दोस्तों, आपने unequal और equal दोनों तरह की flight system में दे सकते हो, और हमें तो पता है कि minimum 3 steps और maximum 12 steps हम दे सकते हैं. तो नेक्स जब दोस्तों हमारा half turn stairs, ओके, a stair turning through right angle is called half turn stair. ठीक है दोस्तों, तो आपने इसे 90 degree में दो बार rotate करना है, ठीक है, यहाँ पर भी 90 है, और यहाँ पर भी 90 है, ठीक है. तो दोस्तों, यहाँ पर दो types होते हैं हमारे half turn stair के first one है आपका dog leg stair और दूसरा है आपका open navel stair. अब दोस्तों, dog leg stair में क्या होता है कि two short flights with a half space landing is between them, in case of dog leg stair, the flight run in opposite direction and there is no space between them in the plan. ठीक है, तो आपको दिख रहा है दोस्तों कि आपका यहाँ पर में, ओके जो आपकी flights है, ठीक है, इसके बीच में आपको बिल्कुल भी जगा नहीं दिख रही है, ठीक है, तो यह होता है आपका dog leg stair, ओके, then it is the name is derived from its appearance in the sectional elevation, this section, this stair are useful where the total width of the space available for the staircase is equal to the twice the width of steps, ठीक है, तो आपको जब width of step twice होता है, twice the width of step आपको जगा provide की जाती है, तो आप वापर में इसे इस्तमाल करते हो, ठीक है, दिन open levels tell क्या होता है दूस्तों कि आपको इन दो flights के बीच में जगा मिलती है, इन दो flights के बीच में जगा provide कर सकते हो, तो उससे आप कहते open level, ठीक है, the space between the upper and the lower flights causes the half space landing to be stronger, okay, so in case of open level stair, there is a well or hole or opening between the flights in between in plan, so this well may be rectangular or any geometrical shape and it can be used for fixing lift, okay, so this stair are useful where the available space for the staircase has a width greater than the twice the width of steps, ठीक है, तो दो आपने जो अपने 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 जो प्रोवाइट की जाती है, उसका इस्तमाल आप for left के लिए कर सकते हो, ठीक है, और कहाँ पर देनी है, जब आपको दो फ्लाइट से जादा, मैंदे twice the width of flight अगर आपको space available है, तो उस जगह पर आप open level staircase दे सकते हो, और open level का जो design है दोस्तों, आप आपने मन से रख सकते हो, च stair turning through three right angles is called three quarter stair, in this case, an open level is formed, this type of stair is used when the length of the staircase is limited and when the vertical distance between the two flight is quite large, तो दोस्तों, यहापर three 90 degree के turns बनेंगे हमारे, then next हमारा circular और helical और spiral stair, तो दोस्तों, काफी important है, क्या होता इसमे, the steps radiate from the center and they do not have either any landing or intermediate naval post, okay, some of the important facts to be noted in the connection with the circular stair are, the flights consist of winders only and may be continued through any number of turns, okay, may be constructed of the gassed iron or mild steel or concrete, usually its structural design and construction of are complicated, in nature, तो दोस्तों, यहापर क्या होता है, कि आपने जितनी भी flights provide की है, वहाँ पर आप सिर्फ winders दोंगे, then आपने किसी भी तरह का naval post provide नहीं करना होता है, और इसके लिए आप इसका इस्तामाल कर सकते हो, तो gas iron का, mild steel का या फिर concrete का भी, ठीक है, quite complicated हुटती है दोस्तों, gas direction के लिए इस लेपको एक अच्छा labor चाहिए होता है, ठीक है, तो आपको इसके diagram देख रहे हैं, क्या होता है इसमें दोस्तों, तो इसमें होता है central post, तो central post के ही, central post के ही around हमने क्या करने होती है, क्या winders का provide करना होता है, ठीक है, और दोस्तों, इसमें आपको naval post बिल्कुल भी लेखने नहीं मिलता है, ओके, अपने बालो स्टेट है, इसमें बालो स्टेट दिया है, trade दिया है, handrail दिया है, landing दिख रहे ह आपको, ठीक है, थोड़ी दोस्तों, image unclear है, इसके लिए मैं आपसे मापे मागता हूँ, then for a concrete spiral stair, the steel reinforcement is heavy and form work is complicated, ठीक है, तो आपने जब भी steel reinforcement provide करना होता है, तो क्या होगा, कि concrete structure की वज़े से आपका stair काफी heavy बन जाता है, जब भी आपने water tank का construction दिखाऊंगा, दोस्तों, आ and the spiral may be provided with the cut or close strings, ठीक है, तो आपने spiral stairs को एक hollow या फी solid stair, इसके अलोड में, core के round में, आपने क्या करना होता है, move करना होता है, construct करना होता है, ठीक है, और दोस्तों, इसमें आपको दो तरह की stair provide होती है, with cut or with close strings, इसके पहले हमने देखा था कि cut or close strings किस तरह से देते हैं, हमने इसके पहले देख लिया था, then the spiral stairs are useful, where the space available is limited, and where the traffic is less, for example, shops, दोस्तों, आपको जहाँ, congested area है, ठीक है, और आपको, आप dog leg या पिने, straight staircase provide नहीं कर सकते हो, तो उस जगह पर,